हिंदी साहिती के इतिहास को जानने परकने के इस सिलसले में आप सब का एक बार फिर हार्दिक स्वागत है। दिखे हिंदी साहिती के इतिहास करीब एक हजार वर्ष पुराना है। अध्यन की सुविधा के लिए विद्वानों ने इस 1000 वर्ष के लंबे इतिहास को चार खंडों में विभक्त किया है। अध्यन की सुविधा के लिए किया गया था। विद्वानों में इस विभाजन और नामकरण को लेकर काफी मदभेद रहा। और आज हम नामकरण से संबंदित मदभेद पर चर्चा करेंगे। अवर इउर काल गटत्तने प्रारंभिक काल एन्नान पेरिट्टतु। लेकिन आचारी रामचंद्र शुक्ल जीने हिंदी साहितिके इतिहास नामकपने श्रेष्ट ग्रंध में इसे क्या नामदिया वीर गाथा काल नामदिया। आचारी रामचंद्र शुक्ल जीड़ ग्रंधम वलरे फेमस हैर्दु। मच्च इतिहास ग्रंधते कालूं साहितिते सम्बंधि चोल्ळ इग्रंधम आचारी रामचंद्र शुक्ल जीड़ ग्रंधम वलरे फेमस हैर्दु। अद्धेहं इवरु काल गटत्तने वीर गाथा काल एन्नान विशेशिप्पीचदु। अंगले चुरिकम परणजाल इवर अच्च काल गटम इन्दी साहितियतले आधियत्त इवर्षंगल पल विद्वानमारूं पल पेरगलाने इवर काल गटतने इट्टतु। जैसे मिश्रबंदों ने प्रारभी काल नाम दिया, रामचंद्र शुकल जी ने वीर गाथा काल, जौज ग्रियसन ने चारन काल, राहुल सांकृत्याई ने सिध्ध सामंत काल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी ने संधी काल, महावीर प्रसाद दिवेदी जी ने बीज व जामकरण, अलग-अलग विद्वानों ने कीए, उनका अपना-अपना तर्क भीरहा, हिंदी साइथितने इति हासतिंडे, आ उरु स्टार्टिंग पीरिडिंडे, पेरिडील, उरु वलिय चर्चा विशेम आयरुनु, उरो विद्वान मारको, उरो रीसन ओंड आयरुनु, एंदुगंड अवरा काल गटतने आ पेरि इत्टू, नमके क्युक्का इट उनन नोका, इई यूनिट्चा वुरु अच्चा कारिवान प्रदिबादी कीनद, नमलके इपेरिगल, एंदुगंड आ विद्वान मारे इए काल गटतने इपेर इत्टू, अधने पच्युक्क स्टार्टिंग यूग, स्टार्टिंग एज, अधने प्रदिबादी कीनद, अवरण मिश्रबंदू, विनोध एनना गरंथतिल, प्रारंपि काल आणन पेर इट्टतू, नोको इद एल्ला, ओपन उन्वसिटी कोड़ला क्लास आणंगिल, एल्ला उन्वसिटी गललें स्टार्टिंग यूग, स्टार्टिंग एज, अधने प्रांपि काल आणन पेर इट्टतू, नेक्स्ट, आचारी रामचंदर शुक्लि, आ काल आणन पेर इट्टतू, तो उसकाल में वीर गाथात्म कावियोंकी प्रचुर्ता था, और उसको मन में रखकर वीर गाथा काल रामचंदर शुक्लि, जीने किया, आ वरु काल आणन पेर इट्टतू, नेक्स्ट, आणन पेर इट्टतू, आणनो आणन पेर इट्टतू, आणन पेर इट्टतू, वीर गाथा काल स्वाभावीक रूप से रामचंदर शुक्लजी ने उस हिसाप से उस काल का नाम करण वीर गाथा काल किया मून नामत्तदु जोज ग्रियसन ने Modern Vernacular Literature of Hindुस्तान अधान जोज ग्रियसन टे ग्रंथ उसमें उनोने इस काल को चारन काल नाम दिया डॉक्टर रामकमार वर्मायुम युगत ने चारन काल न पर्णेट उन्ड रंड विर उन्ड तो यह नाम चारन वर्ग विशेश को मन में रख कर किया गया था ये चारन जो है राजस्थान, सिंद, गुजरात के एक जाती विशेश है उन्दिनों शाही दर्बारों में ये चारन राज कवी कापद ग्रहन करते थे उरु ग्रूप उफ उरु प्रतेग कैट्चगरी आलकारड पेर दन्न एरन्न चारन अवर राजकम्मारड अवड राजकवियाट निक्की उर्बाड कावियंगल रिजिक्की इम चेदू अगने चारन विशेश वर्गत्तिल पट्टा आलकारड रैजनकल कूड़ लोड़द गारनां जोज ग्रियसन ने उस कालका नाम चारन काल रखा अड़तद राहूल सांकृत्याईन अदेहं सिद्ध सामन्त काल नानी युगतने पेरिट्टदु उन्होने विशेवस्तू की द्रिष्टी से इस युग को सिद्ध सामन्त युग नामकरण किया विशेवस्तू नुरेमब सिद्धों का संबंद बौध धर्म से है बुद्ध मदत तोड़ चहरन इके इनन ग्रूप आलकार है रहना सिद्ध नाथ इद इनकेन विड़ो केट्टगरी आलकार होंड़ा है रहना अदले पल्ल फेमस पोईट्स नोंड़ा है रहना सर्ह पाश अबरप्पालु वीपांगने सिद्ध स्वयम रच्ना कार्थे और सामंथ रच्ना प्रेरक्थे सामंथ नोरेमां विल्लिये मोधलाली योला है रहुल सांक्रुदेन पेर इट्टू इसी कारण इस काल को सिद्ध सामंथ काल नाम दिया गया रहुल सांक्रुदेन ने दो वर्गों की बातों को मन में रख कर उस काल को सिद्ध सामंथ काल नाम दिया सिध्ध कैट्टेगरील उल्ला बौध्ध कवीगल आयरुन अवरे वलिय तोधिल अवरे सामंत्त गले पुगेड्ती कावियं एड़दुमायरुनु संधी काल संधी काल नामकरं डौक्टर रामकुमार वर्माने किया रामकुमा वर्माने चारन कालूं संधी काल संधी यानी दो भाषाऊं की संधी संधी नचा योजी कीनदु इवडे रन्ड भाषगल संधी आन उदेशी कीनदु अपब्रम्ष भाषा के अन्त और हिंदी भाषा के आरंब की स्थिती अपब इट्टुम रसकरमाया गार्यम निंगल पडिकीनन देवनागरी लिप्पील इरदन हिंदी आय वनदु इवण इई यूग गळिंज भक्ती काललुम प्रोपर हिंदी अल्लै रन्णु ब्रज, मैथली, अवधी, भोज, अंगन पल लैंग्विजसल चर्येर डैलेक्सल बोली नुवरें डैलेक्सलो अकका कावियंगल रजीक पट्टु पिन्नी डान अदु परिशकरीची परिशकरीची नमल इन्न काणन नवरी हिंदील वन्न निन्नलु उसके बाद आता है महावीर प्रसाद दुवेदी जी का नामकरन बीज वपन काल। उनका मत था कि हिंदी भाषा के साहित्य के विकास का बीज इसी युग में बोया गया था। इसी कारण उनोने इस काल को बीज वपन काल नाम देना उचित्समझा। अब इस नाम से यहा आभास होता है कि उस समय साहित्य का बीज वपन का हो लेकिन साहित्तिक प्रवर्ती की दृष्टी से स्थित्ती ऐसी नहीं थी। इस नाम से यहा आभास होता है कि उस समय साहित्तिक प्रवर्तियां शैशों में थी जबकि ऐसा नहीं है। आचारी हजारी प्रसाद दिवेदी जी ने इस काल का नामकरण आधिकाल किया और सबसे अधिक फेमस भी यही नाम हुआ। वैसे इन सभी नामों में आधिकाल को सबस्यदिक मान्यता मिली। आधिकाल के स्वरूप को बांधना या जानना उतना सहज नहीं है। च्योंकि यह वह काल कंड है जिसमें कई परस्पर विरोधी प्रवर्तियां सामने आई। नमकरया नमल करिण्या यूनिटल इद डिसकरसे इदु आधिकाल कंड सामाजिक राजनीतिक परिसिती इन्दा इरदनु। एपड़ूं कणक्टि इद पड़िचाले हिस्ट्री आ करेक्ट ओडरल मनसिला आवत्तोल। अपड़ इवर्य कालकंड इवर आधित युग अधिन्डे नेमिंग अधिन्डे आवर्यू पेरिडील अत्तर इलपोल्लोरी कारियला कारणं राजनीतिक द्रिष्टी से उस्वमे क्या था उथल पुथल था नमले वर्णू नमले मेंचन जेएदू एपड़ुम इदेशी आक्रमन का भाय था दोदो संस्कृतियों के मिलन का समय था याने की हिंदू संस्कृति और मुसलिम संस्कृति और साहित्य में श्रिंगार भक्ति वीर रस की व्याप्ति थी और रस नोको आणंगेल काव्यत ले श्रिंगार और डैरनो भक्ति वीर एल्ला आम काण इस प्रकार आदी काल का यह काल सभी प्रवर्तियों के निर्मान विकास का काल था। स्वीकरत नाम कौन सा रहा आदी काल ही रहा जो डॉक्टर हजारी प्रसाद वेदी जी ने दिया। तो अगले यूनिट में हम आदी काल से सम्मंदित और रोचक बातें जानेंगे जुड़े रहिए मस्त रहिए।